प्रिय विद्यार्थियों, मैं Indralok Gupta अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूं। तो हम लोगों ने अभी मोशन में कुछ चीज़ें पढ़ लिया था, फिर मोशन में जो भी चीज़ें बच गई थी और न्यूटन्स का जो गति का नियम है वो और केपलर के गति के ग्रहीय नियम, ये दो टॉपिक पढ़ लेते हैं। फिर उसके बाद में मोशन को समाप्त कर देंगे। फिर उसके बाद में दूसरा अगला लेक्चर आएगा तो वो उसमें फोर्स या प्रेशर ये सब चीज़ें पढ़ेंगे या ग्रेविटेशन कोई भी टॉपिक एक पढ़ेंगे। हम लोग को पढ़ना है टॉपिक वाइज, हम लोग चैप्टर वाइज तो पढ़ते नहीं, तो जो टॉपिक वाइज होता है तो टॉपिक वाइज हम लोग पढ़ते जा रहे हैं। तो इतनी चीज़ें है। तो जो बच्चे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए वो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि जो भी वीडियो अपलोड किया जाए वो उसका नोटिफिकेशन आसानी से मिल जाएगा। तो हम लोग को अभी क्या पढ़ना है, अभी हम लोगों को पढ़ना है न्यूटन्स लॉ, न्यूटन के गति के नियम। तो क्या पढ़ना है, Newton's law, Newton's law, Newton के गति के नियम पढ़ना है। तो न्यूटन के, न्यूटन ने, अच्छा न्यूटन का एक बुक आया था सोलह सौ सतासी ईस्वी में, वो प्रिंसिपिया। तो प्रिंसिपिया में गति के तीन नियम न्यूटन ने दिए। और न्यूटन के और भी बुक हैं, एक है ऑप्टिक्स, जिसमें ऑप्टिक्स में ये बताया गया है कि प्रकाश जो है कणों से मिलकर बना है और श्वेत प्रकाश सात रंगों से मिलकर बना है। वो पहला जो वीडियो था फिजिक्स का पहला लेक्चर, उसी में मैंने बता दिया था सब कुछ कि न्यूटन के दो बुक हैं, प्रिंसिपिया और ऑप्टिक्स। तो प्रिंसिपिया में गति के बारे में बताया और ऑप्टिक्स में क्या बताया, तो प्रकाश कणों से मिलकर बना है, अर्थात प्रकाश का कणिका सिद्धांत दिया न्यूटन ने। और कैलकुलस, बाइनोमियल थ्योरम, ये सभी तो न्यूटन ने ही दिए थे। और न्यूटन के बारे में क्या जानते हैं, तो न्यूटन फादर ऑफ फिजिक्स हैं। अच्छा, इतनी चीज़ें के बाद में न्यूटन के गति का पहला नियम क्या है, तो न्यूटन के गति का पहला नियम मैं बता दे रहा हूँ। न्यूटन के गति का पहला नियम में न्यूटन ने बताया कि यदि कोई वस्तु स्थिर है, यदि कोई वस्तु या ऑब्जेक्ट या कोई पिंड स्थिर है तो वो तब तक या स्थिर है या विराम में है, हम्म, मतलब विराम में है या स्थिर है या गति में है। तो अगर कोई वस्तु विराम में है या गति में है तो अपनी स्थिति में तब तक बनी रहेगी जब तक उस पर कोई बाह्य असंतुलित बल न लगाया जाए। तो जो गैलीलियो साहब थे उन्होंने भी तो यही बताया था, गैलीलियो ने जड़त्व में तो यही बताया था तो इससे क्या होता है, इससे बल की परिभाषा मतलब हम लोग को मिलती है कि बल की परिभाषा क्या है। तो जब तक किसी वस्तु पर बाह्य असंतुलित बल ना लगाया जाए तब तक वो अपनी स्थिति में एज इट इज बनी रहती है। तो इसमें न्यूटन के गति के पहला नियम में हम लोग लिखते, ये लिखते हैं कि पहला नियम में क्या लिखना है। तो पहला नियम में ये लिखना है कि यदि कोई वस्तु, यदि कोई वस्तु, अच्छा पहले तो ये लिख बता दें कि जो न्यूटन का बुक है वो प्रिंसिपिया सोलह सौ सतासी में प्रकाशित बुक कौन है, प्रिंसिपिया। इसमें क्या, इसमें क्या दिया है, गति के नियम। इसमें गति के नियम दिया गया है। प्रिंसिपिया सोलह सौ सतासी में प्रकाशित हुई थी, ये न्यूटन का बुक है। अच्छा, और एक ऑप्टिक्स है, तो ऑप्टिक्स के बारे में भी मैं बता दे रहा हूँ। ऑप्टिक्स जो है, ऑप्टिक्स में क्या पढ़ना है, तो ये प्रकाश के बारे में दिया है, प्रकाश का कणिका सिद्धांत, प्रकाश का कणिका सिद्धांत और श्वेत प्रकाश सात रंगों से मिलकर बना है। इन्होंने श्वेत प्रकाश को एक प्रिज्म से ऐसे पार किया तो वो सात रंगों में ऐसे अपने अपने अलग-अलग फ्रीक्वेंसी तरंग दैर्ध्य के रूप में बट गया था। फिर इसके बाद में न्यूटन का पहला नियम, न्यूटन का गति का प्रथम नियम, प्रथम नियम क्या है, प्रथम नियम में न्यूटन ने क्या बताया, तो कोई वस्तु, कोई पिंड यदि विराम में है या गति में है, विराम या गति में है तो वह अपनी स्थिति में परिवर्तन का विरोध करती है, करती है जब तक कि कि उस पर बाह्य असंतुलित बल, कैसा बल? असंतुलित बल। संतुलित और असंतुलित दो बल होता है, तो असंतुलित बल न लगाया जाए, न लगाया जाए। ये न्यूटन के पहला नियम है। अगर कोई वस्तु यहाँ पर ऐसे पड़ी है तो यहीं पर रहेगी, ये तब तक नहीं हिलेगी जब तक इधर से कोई force, external force, external force न लगाया जाए। एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगेगा तो ये बनी रहेगी। अगर कोई वस्तु यहाँ से ऐसे चल रही है, मतलब इधर से चल रही है ये, तो इधर से चल रही है तो ये तब तक नहीं रुकना चाहेगी जब तक कोई इधर से एक्सटर्नल फोर्स ना इस पे लगा दिया जाए। हम्म, मैं बड़ा बना दे रहा हूँ। अगर कोई इधर से ऐसे चल रही है तो इधर से अगर कोई एक्सटर्नल फोर्स अगर लगा दिया जाए, एक्सटर्नल फोर्स अगर इस पे लगाया जाए तो ये रुकेगी। तो ये अपने स्थिति का क्या करती है, स्थिति में ही एज it is बने रहना चाहती है। ये न्यूटन साहब ने अपने गति के नियम में पहला ये बताया। इसे गैलीलियो, अच्छा तो इसे गैलीलियो का नियम भी कहते हैं, इसे गैलीलियो का नियम भी कहते हैं। और गैलीलियो का नियम क्यों कहते हैं कि गैलीलियो ने, गैलीलियो साहब ने जड़त्व का नियम दिया था, जड़त्व का नियम दिया था, और जड़त्व के नियम में भी यही बताया था। तो जड़त्व का माप, जड़त्व क्या होता है, तो जड़त्व की माप हम लोग किससे करते हैं, द्रव्यमान से करते हैं। अर्थात जिसका द्रव्यमान ज्यादा होगा उसका जड़त्व क्या होगा, उसका जड़त्व इनर्शिया क्या होगा, ज्यादा होगा। यही जानना है। तो जड़त्व का माप, जड़त्व का माप होता है जो वो द्रव्यमान से होता है। अगर एक यहाँ पर है, एक छोटा सा ये पत्थर है तो इसका जड़त्व, और एक यहाँ पर ऐसे ट्रक है, ये क्या है, ये ट्रक है, और ये क्या है, लड्डू है। तो लड्डू का जड़त्व और ट्रक के जड़त्व में किसका जड़त्व ज़्यादा होगा, तो ट्रक का। जिसका मास ज़्यादा होगा उसका जड़त्व ज़्यादा होगा, बस यही याद रखना है।
ये देसी फॉर्मूला है, बाकी किताब में क्या क्या लिखा है अगर किताब में पढ़ने से समझ में आ जाता तो दुनिया में एक भी कोई टीचर नहीं होता, सब लोग किताब लाते, खरीदते और पढ़ लेते, तो उससे कोई मतलब नहीं है। बस यही याद रखना है कि जिसका जड़त्व ज़्यादा होगा तो उसका मास क्या होगा, ज़्यादा होगा। अच्छा, तो जड़त्व का माप क्या होता है, द्रव्यमान से होता है। जिसका द्रव्यमान ज़्यादा होगा उसकी जड़त्व ज़्यादा होगी। तो अगर यहाँ से अगर एक छोटा ऐसे कोई लड्डू अगर इधर चले तो इसको रोकना आसान है कि मुश्किल है? तो रोकना आसान है क्योंकि इसका द्रव्यमान कम है। और यहाँ से ट्रक अगर चल दे तो ट्रक को रोकना आसान है कि मुश्किल? तो ट्रक को रोकना मुश्किल है क्योंकि उसका जड़त्व ज़्यादा है। आगे में जाने पे पेट फट जाएगा और बाकी सारे पैनक्रियास बाहर निकल आएंगे। उसके बाद में यही फिर जड़त्व के बारे में बता दें तो जड़त्व दो प्रकार का होता है। जड़त्व में दो प्रकार का क्या है कि इसे, इससे तो पहले न्यूटन के गति के पहला नियम से बल की परिभाषा मिलती है। बल की परिभाषा, ये कोई क्वेश्चन पूछ लिया था किसी ना किसी एग्जाम में ही क्वेश्चन पूछा था कि बल की परिभाषा न्यूटन के किस नियम से मिलता है, तो पहला नियम से इसमें लिख दे रहे हैं कि पहला नियम से, फर्स्ट नियम से बल की परिभाषा मिलती है। और ये जड़त्व जो है तो जड़त्व गैलीलियो ने दिया, गैलीलियो ने टेलीस्कोप बनाया था और बृहस्पति के सबसे बड़ा ग्रह जो गैनीमेड है, अच्छा बृहस्पति का जो उपग्रह है गैनीमेड, आयो, यूरोपा, कैलिस्टो, इन सबको वो अपने टेलीस्कोप में देखे थे। जैसे पृथ्वी का उपग्रह कौन सा है, एकमात्र उपग्रह चंद्रमा है, और शनि का टाइटन है, मंगल ग्रह का फोबोस डीमोस है, ऐसे करके जो है तो बृहस्पति का भी जो उपग्रह है तो उसकी खोज गैलीलियो साहब ने किया था। तो जड़त्व दो प्रकार का होता है, एक तो होता है गति का जड़त्व, गति का, और दूसरा का होता है विराम का जड़त्व, विराम का जड़त्व। तो गति का जड़त्व क्या होता है कि इसमें एग्जाम्पल में क्या लिख दें कि अगर कोई वस्तु गति में है तो वो गति में रहना चाहती है, ये गति का जड़त्व है। अगर कोई वस्तु विराम में है तो विराम में रहना चाहती है, ये क्या है, तो ये विराम का जड़त्व है। इसमें एग्जाम्पल में लिख ले, ऐसे एकदम से अब डिफिनीशन हम लिखवाने शुरू कर दे तो फिर प्रॉब्लम होगा कितना, क्योंकि सारे डिफिनीशन को याद करो, आ, आ, उससे कुछ होने वाला है नहीं। इसका एग्जाम्पल मैं लिखवा दे रहा हूँ कि अगर कोई बस चल रहा है, अगर बस चल रहा है तो उस, अगर बस चल रहा है, चलते बस पर, ये बस है ऐसे करके, इसमें ऐसे करके ये भाई साहब बैठे हैं, सवारी सवारी ये सब बैठे हैं, तो ये बस चल रही है और बस अचानक ब्रेक लगा दे, ये बस अचानक अगर ब्रेक लगा दे तो ये क्या होगा, ये सब क्या होंगे, पीछे की तरफ आ जाएंगे कि आगे की तरफ, ये सब क्या होंगे, पीछे आएंगे कि आगे। यही पूछता है कि अगर चल, एक बस ऐसे रुका हुआ है, ये बस रुका हुआ है ऐसे, यहाँ पर इसमें सवारी जो बैठे हैं, ये सवारी जो बैठे हैं इनके साथ क्या होगा अगर ये बस अचानक चलना शुरू कर दे, या बस चल रही है और अचानक ब्रेक लगा दे तो फिर क्या होगा। तो ये सवारी जो बैठे हैं तो ये विराम की जड़त्व में है और ये चल रही है बस, तो ये क्या है, गति के जड़त्व में। तो ये जब अगर बस चलना स्टार्ट कर दे तो ये जो सवारी हैं वो पीछे की ओर आ जाएंगे, और बस चल रही है और ब्रेक लगा दे तो सभी सवारी आगे की ओर हो जाएंगे। जो लोग बस में सफ़र किए होंगे उन लोगों को ये पता चल रहा होगा, शहर वालों को पता नहीं चलेगा क्योंकि शहर में तो अपना अपना गाड़ी होता है, गांव के लोग गरीब थोड़ा होते हैं तो वो सवारी गाड़ी पर ही जाते हैं। अच्छा, तो ये क्या होगा, अगर इसी में मैं लिख दे रहा हूँ तो इसी में क्वेश्चन पूछ लेता है क्या कि चलती हुई बस पर अगर ब्रेक लगा दिया जाए तो कौन सा जड़त्व होगा, और ऑप्शन में दे देगा गति का ज-, गति का जड़त्व और विराम का जड़त्व। अब तो जड़त्व तो मालूम है कि जड़त्व होगा, लेकिन गति का या विराम का, तो जो चीज गति में है उसमें गति का जड़त्व होगा और जो विराम में है वो विराम का जड़त्व होगा। बस यही याद करना है, बाकी कुछ नहीं याद करना है। तो गति का जड़त्व में क्या होगा, एग्जाम्पल में, कि एग्जाम्पल से अच्छा मैं ये लिख दूं कि गति का जड़त्व क्या होगा और विराम का जड़त्व। तो गति का जड़त्व क्या होगा, ऑब्जेक्ट जो है वस्तु गति में होना चाहिए तो गति का जड़त्व होगा।
गति में होना चाहिए। और विराम का जड़त्व कब कब होगा? तो वस्तु जो है विराम में हो। तो अच्छा, इसका एग्जाम्पल क्या होगा कि बस पर बैठे यात्री, बस पर बैठे यात्री अचानक बस चलने पर, अचानक बस के चलने पर पीछे की ओर, पीछे की ओर झुक जाना। अच्छा, और क्या है, चलती बस पर ब्रेक लगाने से, चलती बस अगर ब्रेक लगाए लगाए तो क्या होगा, यात्री आगे की ओर चले जाएंगे, आगे की ओर झुक जाएंगे। इसी में कितने लोगों को मजा आता है, और कभी-कभी आगे तो कोई कोई जानबूझकर भी चला जाता है। जैसे लड़की को देख ले तो आगे जानबूझकर चला जाए, फिर मार भी हो जाता है कभी कहीं कहीं। अच्छा, पेड़ की जो जो आम का पेड़ होता है, ये पेड़ है, यहाँ से करके ये ऐसे करके ये पेड़ है, यहाँ पर इसकी टहनी और यहाँ पर फल लगा है। तो इसमें अगर कोई पत्थर मारे तो पत्थर मारे तो क्या होगा, ये आम तो विराम में है और पत्थर मारे तो ये टहनी क्या होगी, गति में आ जाएगी, और ये यहीं पर रुकेगा तो ये क्या होगा, यहाँ से टूट जाएगा, तो आम नीचे आ जाता है। या कोई चढ़ के हिला दे तो सभी चीज़ें अभी रेस्ट में है और एकाएक क्या होगा, मोशन में हो जाएगा, तो वो चीज़ें रेस्ट में। अच्छा, ये अचानक पीछे क्यों हो जाता है? तो ये बस पर जो यात्री बैठे हैं, बस पे जो भी यात्री बैठे हैं, मैं बता दे रहा हूँ, तो यात्री का जो बॉडी होता है वो टच होता है उसके सीट पर, और बाकी जो पार्ट होता है, ये सिर होता है या मतलब कि कमर से ऊपर की चीज़ें क्या होती है कि वो बस के कांटेक्ट में होता नहीं। अब बस जैसे यहाँ से चलना शुरू करता है तो जो चीज़ें बस के कांटेक्ट में होती है वो भी मोशन में हो जाती है, जबकि हमारा सिर जो होता है वो रेस्ट में ही रहना चाहता है, तो वो रेस्ट में वहीं पे रुका रहेगा और बाकी जो चीज़ें हैं जो कांटेक्ट में वो आगे बढ़ जाएगी, तो सिर क्या होगा, पीछे की तरफ आ जाएगा। इतनी बातें समझ में आ गई। और क्या होगा, अगर सब चीज़ गति में है, अगर बस गति में है तो पूरा बॉडी गति में है, और क्या होगा, और जैसे बस ब्रेक लगाया तो अगर हम बैठे हैं तो जो बस के कांटेक्ट में है वो क्या होगा, वो विराम में आने के लिए सोचेगा, जबकि पूरा बॉडी क्या होगा वो तो मोशन ही, मोशन के लिए ही सोचेगा, वो गति के ही बारे में सोचेगा, तो वो गति का वो आगे की तरफ चला जाएगा और जो बस के कांटेक्ट में होगा वो रुक जाएगा और बाकी चीज़ें गति में जाएगा, तो इसीलिए हम आगे की ओर झुक जाते हैं। और क्या होगा, पेड़ की टहनी, पेड़ की टहनी पर पत्थर मारने या हिलाने पर, पेड़ की टहनी पर पत्थर मारने पर फल या पत्ती का गिरना। और भी चीज़ें हैं, जैसे कि दरी जो होता है वो जैसे दरी या रजाई होता है उसको छड़ी से डंडे से पीटने पर उसके धूल कण मतलब गिर जाते हैं, क्यों वो ये सब भी पूछता है। तो जितने भी धूल कण हैं वो रेस्ट में है और जैसे पीटे, जैसे ये है तो इसमें अगर धूल कण है तो ये एकदम से रेस्ट में है, पहला इसका मतलब कि जो कवर है, और इसको पीटे तो बाकी चीज़ें क्या हो गई, नीचे चली गई, वो गति में चली गई और बाकी चीज़ें तो ऊपर ही थी, तो धूल कण ऊपर ही रह जाता है और ये क्या होगा, कपड़ा नीचे चला जाता है तो धूल कण कपड़े से बाहर हो जाता है ऊपर की ओर, फिर वैसे ही साफ हो जाता है। ये चीज़ें इतनी समझ में आ गई होगी। फिर न्यूटन के गति का दूसरा नियम, तो न्यूटन के गति का दूसरा नियम क्या है, किसी वस्तु पर लगाए गए बल उसके संवेग परिवर्तन के दर के समानुपाती होता है। इसको मैं लिख दे रहा हूं जल्दी जल्दी। दूसरा नियम क्या है, सेकंड लॉ क्या है, दूसरा नियम क्या है, तो किसी वस्तु पर लगाया गया बल, किसी वस्तु पर लगाया गया बल लगाया गया बल जो होता है, लगाया गया बल संवेग परिवर्तन के दर के, लगाया गया बल संवेग परिवर्तन के दर के समानुपाती होता है।
अच्छा, किसी वस्तु पर लगाया गया बल, बल क्या होता है, एफ होता है, और लगाया गया बल संवेग परिवर्तन अर्थात M V minus M U, संवेग परिवर्तन क्या होगा, संवेग क्या होता है, संवेग के बारे में मैं बता दे रहा हूं तुरंत से। संवेग परिवर्तन की दर, ये दर जो जब भी आएगा तो नीचे में टी हो जाएगा। F directly proportional to M V minus M U बटा में टी। यहाँ मैं बता दे रहा हूँ संवेग क्या होता है। संवेग होता है द्रव्यमान गुणे वेग, यही होता है P बराबर एम वी, ये होता है संवेग। अच्छा, तो संवेग परिवर्तन, तो ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या होगा, एम वी और माइनस एम यू, तो एम कॉमन ले लेते और we minus you ऐसे करके बट्टा में टी, तो इतना का वैल्यू क्या होगा, इतना का वैल्यू होगा A acceleration V minus U बटा में टी, पिछले लेक्चर में मैंने बताया था। तो एफ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या होगा, एम ए, ऐसे तो होगा, F directly proportional to M A. और ई डायरेक्टली प्रोपोर्शनल को जब हम हटाते हैं तो यहाँ पर के एक कांस्टेंट आ जाता है, तो ये क्या होगा, के कांस्टेंट होगा। तो इससे क्या निकलता है, एफ बराबर एम ए। तो न्यूटन के गति के दूसरे नियम से, गति के दूसरे नियम से, दूसरे नियम से बल का सूत्र प्राप्त हुआ, पहला से परिभाषा प्राप्त हुआ, सूत्र प्राप्त हुआ। इसका एग्जाम्पल क्या है, अच्छा ये क्या होगा कि जो टाइम होगा, टाइम क्या होगा, फोर्स के इनवर्सली प्रोपोर्शनल यहाँ पर बता रहा है, F inverse, F inversely proportional to T. अगर समय ज़्यादा लगेगा तो फोर्स क्या होगा, फोर्स कम लगेगा। अच्छा, तो फोर्स कम लगेगा, इसका एग्जाम्पल मैं बता दे रहा हूँ। यहाँ पर मैं इसको मैं मिटा दे रहा हूँ और फिर यहीं पे मैं एग्जाम्पल लिख दे रहा हूँ, संवेग समझ में आ गया होगा सबको। अच्छा, इसका एग्जाम्पल क्या होगा कि फर्श पे जो कूदता है, अच्छा ऊपर से कोई बच्चा अगर कूदेगा तो अगर फर्श, अगर टाइल्स लगा हो, मार्बल लगा हो, उस पर कूदना मुश्किल होता है। क्यों?
और जो बालू होता है रेत, उस पे कूदना आसान होता है। क्यों? क्योंकि अगर टाइल्स पे कूदेगा कोई तो टाइल्स पे एकदम से, यहाँ टाइल्स है, कूदेगा तो एकदम से धड़ाम से नीचे गिरेगा, उसमें फोर्स के कांटेक्ट में आते ही कोई टाइम बढ़ेगा नहीं। लेकिन बालू पर कूदेगा तो उसमें क्या होगा कि बालू नीचे की तरफ धंस जाएगा, तो टाइम कुछ लग जाएगा ज़्यादा, तो टाइम बढ़ेगा तो फोर्स कम हो जाएगा, तो चोट कम लगती है। तो इसमें क्या लिख दें कि रेत पर, रेत पर कूदना आसान है, आसान है फर्श संगमरमर पर, संगमरमर या ऐसे लिख दे कि जो कठोर या पत्थर, पत्थर के अपेक्षा, ये संवेग परिवर्तन के कारण हुआ। और दूसरा एग्जाम्पल में और लिख ले क्या कि जो खिलाड़ी होता है गेंद रोकने वाला क्रिकेटर, तो वह क्या करता है, कभी कैच करता है किसी बॉल को तो वो अपने हाथ को पीछे की तरफ खींच लेता है ताकि टाइम अगर ज़्यादा लग जाए तो हाथ पे चोट नहीं लगेगी, बल कम लगेगा, क्योंकि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। तो खिलाड़ी द्वारा ऐसे लिख दे, गेंद रोकते समय हाथ को पीछे कर लेना, जो पीछे नहीं करेगा उसको चोट लगेगा, फिर गेंद नीचे भी जा सकती है, पीछे कर लेना। इसके बाद में तीसरा नियम मैं बता दे रहा हूँ, फिर इसको मैं मिटा दे रहा हूँ, फिर तीसरा नियम मैं बता दे रहा हूँ। तो तीसरा नियम क्या था कि अगर किसी वस्तु पर जितना बल लगाते हैं दूसरी वस्तु भी उतना ही बल विपरीत दिशा में लगाएगी। किसी वस्तु पर लगाया गया बल, किसी वस्तु पर जितना बल लगाया जाए, या ए लिख देते हैं, क्रिया के प्रति, क्रिया के प्रति विपरीत दिशा में, दिशा में बराबर प्रतिक्रिया होती है।
अच्छा अगर किसी को ऐसे बोर्ड पे मैंने ऐसे बोर्ड को मैं धक्का दे रहा हूँ तो जितने न्यूटन फोर्स से मैं धक्का बोर्ड को दूँगा, बोर्ड भी उतना ही न्यूटन से मेरी हथेली पे उतना ही न्यूटन से ये देखिए। अच्छा इसमें एग्जाम्पल लिख लेते हैं जल्दी जल्दी, इसमें फालतू बात करने से कोई फ़ायदा नहीं है। ये सबको समझ में आ रहा होगा, कितने बार सभी बच्चों ने पढ़ा होगा, टेंथ में ये सब पढ़ना होता है, ट्वेल्थ में भी, टेंथ इलेवन ट्वेल्थ नाइन्थ सब में पढ़ा होता है, तो ये सब केवल रिवीजन करने की चीज़ है। अच्छा इसमें क्या है कि नाविक द्वारा या नाव से कूदने पर नाव का पीछे हटना, पीछे हटना या जमीन पर चलते हैं जब, तो एक तो घर्षण लगता है और जितने न्यूटन से जमीन पर हम आगे की ओर धक्का देते हैं उतना ही जमीन पीछे की तरफ जाता है। तो वो समझ में नहीं आता, वो दिखता नहीं है कि पीछे की तरफ जा रहा है वो, क्योंकि वो घर्षण का एक पार्ट होता है। घर्षण जब पढ़ेंगे फ्रिक्शन, फ्रिक्शनल फोर्स, तो उसको जान जाएँगे, तो यही होता है। अच्छा एक और होता है कि रॉकेट जब लॉन्चिंग होता है तो रॉकेट लॉन्चिंग में भी इसका कुछ रोल है। तो एक तो ये चीज़ें समझ में आ गई। फिर दूसरे में क्या लिख दे कि जो संवेग था, तो संवेग संरक्षण का सिद्धांत क्या था। अच्छा रॉकेट लॉन्चिंग भी लिख लो, रॉकेट रॉकेट लॉन्चिंग और जमीन पर चलना। जमीन पर चलते हैं तो जितना जमीन पे फोर्स लगाते हैं वो भी उतना ही फोर्स जमीन भी पैरों पर लगाती है। ये सब चीज़ें हैं इसमें। और जो मोमेंटम मैंने बताया संवेग, तो रॉकेट लॉन्चिंग के लिए इसका अगर ऑन आंसर में दे तो बेस्ट ऑप्शन क्या होगा, संवेग संरक्षण। संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर ये कार्य करता है तो संवेग संरक्षण होगा, तो संवेग संरक्षण, नहीं तो न्यूटन्स थर्ड लॉ। संवेग संरक्षण क्या होता है, तो संवेग संरक्षण क्या होता है, मोमेंटम कंजर्वेशन थ्योरी क्या है, एम वन we one बराबर एम टू we to, ये होता है, ये याद कर लेना। अगर इसमें न्यूमेरिकल जो भी आता है उसको मैं बता दे रहा हूँ कैसे बनता है कि अगर एम एम वन है और एम टू है, अगर इसमें दो मास है और दो वेलोसिटी है, इसमें देता है कि अगर कोई छः के जी द्रव्यमान का गन, छः के जी द्रव्यमान का गन हो और वो पाँच मीटर प्रति सेकंड के रफ्तार से नहीं, छः मी, छः के जी का गन, छः के जी का गन हो और बुलेट जो है वो मान के चलो कि बुलेट है, कितना रख ले बुलेट, बुलेट मान चलो एक के जी, एक के जी नहीं मतलब कि दो चार ग्राम का होगा, दस ग्राम का होगा, लेकिन एक के जी मान के चलो। और एक के जी का बुलेट है, ये क्या है, गोली, और इसमें क्या है कि ये तीस मीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से अगर जा रही है तो ऐसे बंदूक जो होता है, गोली चलाने वाले गोली जब चलाते हैं तो इधर से बुलेट निकलेगा तो बंदूक क्या होगा, पीछे की ओर आएगा। तो इसमें लिख दे कि एक और एग्जाम्पल यहाँ पर लिख देते हैं, बंदूक चलाने पर गोली आगे, बुलेट का आगे जाना, आगे जाना, साथ ही बंदूक का पीछे आना, क्योंकि बराबर होगा प्रतिक्रिया, पीछे आना। अच्छा, तो ऐसे है। तो ये क्वेश्चन पूछता है कि जो ये तीनों दे दिया, अब पूछेगा कि बंदूक अब कितने रफ्तार से पीछे आएगा, तो कितने रफ्तार से पीछे आएगा, तो इसको क्या करना है, ये दोनों को गुणा करके इसको डिवाइड कर देना है। तो जितना आएगा ऐसे तीस गुणे एक डिवाइडेड बाई छः, तो ये पाँच। तो गोली अगर तीस के रफ्तार से जाएगी तो बंदूक पाँच मीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से पीछे आएगी, अगर एक केजी का बुलेट हो तब। तो ये क्या होगा, पाँच मीटर प्रति सेकंड इसका आंसर होगा। तो ऐसे ही न्यूमेरिकल बनता है, बाकी चीज़ें समझ में आ गई होगी। अब अगले क्लास में शुरू करेंगे दूसरा टॉपिक। जो बच्चे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो सब्सक्राइब कर लेंगे, मैं एक बार फिर बता दे रहा हूँ। और बेल आइकन को तो ज़रूर प्रेस कर दें, क्योंकि नोटिफिकेशन जो भी होगा वो आसानी से मिल जाए। इसके बाद में हम लोग को जो टॉपिक अच्छा लगे वो पढ़ेंगे, जिससे क्वेश्चन ज़्यादा आता हो। तो इतनी चीज़ें हम लोगों ने पढ़ लिया।
इतनी चीज़ें हम लोगों ने पढ़ लिया। जो चीज़ भी पढ़े उसको सीक्वेंस में पढ़ते जाना है, लेक्चर वाइज देखना है कि एक लेक्चर में क्या है, दूसरे में क्या है, तीसरे में क्या है। ऐसा नहीं कि एक ही बार शुरू कर दो फिर उसके बाद में पता ही नहीं चलेगा कि क्या समझ में आया क्या नहीं समझ में आया, तो फिर बहुत सारी प्रॉब्लम होती जाएगी। उससे अच्छा है कि बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे और जो भी वीडियो अपलोड होगा उसकी नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, तो फिर आसानी से तैयारी होगा और सब कुछ पढ़ाया जाएगा। ऐसा थोड़ी है कि मतलब कुछ छोड़ दिया जाएगा, कुछ नहीं छोड़ा जाएगा। और इतना आसान तरीके से और इतने कम समय में, हाँ अभी मोशन कितना देर तक पढ़े होंगे, तो 40-40 मिनट का अगर तीन वीडियो होगा तो तीन वीडियो में टोटल ख़त्म हो गया। तो 40 या एक सौ बीस मतलब लगभग दो घंटे, दो घंटे भी नहीं होगा। कोई वीडियो होगा अट्ठाईस मिनट का, कोई तीस या कोई पैंतीस मिनट का, ऐसे करके होगा। तो उसमें कुछ मतलब ज़्यादा नहीं है। तो इतनी चीज़ें इतना ही पढ़ना होता है। बाकी जो मैंने एक एक न्यूमेरिकल का एग्जाम्पल दे दिया, वो एग्जाम्पल को देख लेना है और उसी पे क्वेश्चन बेस्ड आते हैं तो उसको सॉल्व कर लेना आराम से, उसमें कुछ करना नहीं होता है। मतलब कि चार अगर उसमें वैल्यू होता है तो तीन वैल्यू देगा, एक वैल्यू पूछ लेगा, आसान सा क्वेश्चन पूछता है। Railway में कितना पूछेगा, ऐसा थोड़ी है कि बीटेक का एग्जाम हो रहा है कि एकदम से इधर उधर का क्वेश्चन दे देगा, बहुत हार्ड they देगा, कुछ हार्ड नहीं देता है। वही नॉर्मल नॉर्मल सी चीज़ बोल लेता है, एक्सेलरेशन का एसआई यूनिट पूछ लेगा, हम्म, संवेग का एसआई यूनिट पूछ लेगा। तो संवेग क्या होता है, एम वी होता है। तो मास का क्या होता है, केजी होता है। और वेलोसिटी का क्या होता है, मीटर प्रति सेकंड होता है। तो केजी मीटर प्रति सेकंड संवेग का होगा। बस यही सब चीज़ें पढ़ना है। फिर मिलेंगे अगले क्लास में, इतना ही, फिर thank you.